चोपड़ा जो किस न्यूटूब चैनल पर मैं हरसाई चोपड़ा आपका हर्दिक स्वागत गता हूँ मेरे पैरे बचो नी 23 MBBS BDS admission की date close हो चुकी है यानि कि ये admission इस साल के लिए complete हो चुके है अभी नी 23 में हर एक category में cutoff काफी ज्यादा high रही है तो ये cutoff इतनी ज्यादा क्यों high रही है इसके बारे में हम पुरा analysis करेंगे मैं आपको बताऊंगा कि ये क्या reason रहा कि नी 23 की cutoff इतनी ज्यादा high रही है तो क्या ये नी 24 की cutoff भी high रह सकती है इस reason के कारण जो मैं आपको बताने वाला हूँ और आपको कितना target set करना चीए नी 24 के लिए क्या cutoff रह सकती है इसके बारे में इस वीडियो में चर्चा करेंगे तो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि जो नी 23 की cutoff रही है वो इस परकार से रही है UR category की जो cutoff रही है वो 610 रही है EWS की भी 610 cutoff रही है इसमें EWS की cutoff 607 रही है और SD की cutoff 480 रही है SD की cutoff 445 रही है जबकि अगर 22 की cutoff देखी जाए यहाँ पर तो 22 की cutoff और 21 की cutoff तकरीबन same सी ही थी यानि की approach से 595 यह cutoff रही थी और इस बार यह 610 रही है जनरल category से हम compare करें तो तो इसमें 10 या 15 marks का difference हरे एक category में रहा है 15 marks से ज्यादा रही है इस बार यह cutoff तो यह cutoff इतनी ज्यादा क्यों रही इसके बारे में हम एक बार देख लेते हैं उसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि यह cutoff अगर 24 में भी रही तो कितनी ज्यादा रह सकती है इसके बारे में हम चर्चा कर लेते हैं इस वीडियो में अब सबसे पहले हम देखते हैं इसमें आगे region क्या है high cutoff रहने के 23 में high cutoff रही इसके क्या region है तो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कोरोना के बाद में online classes start हुई हैं यानि कि जैसे ही करोना start हुआ था उसी समय से online classes start हो गई थी अब मैं आपको बताऊं कि जैसे NEED 21 का देखें, क्योंकि Corona उसी समय start हुआ था, तो NEED 21 का देखें, तो NEED 21 का paper इतना ज्यादा hard भी नहीं था, यह moderate paper था, NEED 22 का देखें, तो यह भी paper moderate था, और NEED 23 का paper इनसे अगर compare करते हैं, इनसे अगर compare करते हैं, तो थोड़ा सा moderate से hard की तरफ में जा रहा था knee 23 का लेकिन ये ये नहीं था कि knee 21 से knee 22 से ये paper easy था ऐसा बिलकुल नहीं था ये आपने भी देखा है आपने paper भी दिया है आप paper के बारे में जानते हैं अच्छी तरह कि जो knee 21 का 22 का paper था उससे तो ये easier side में नहीं था बिलकुल भी तो जब ये easy नहीं था तो cut off इतनी जादा नहीं जानी चीए क्योंकि seat भी काफी बड़ी थी student बड़े थे तो seat भी बड़ी थी और इतना ही जादा फरक था तो ये कम से कम 600 तक आके रुख जाती है अगर हम ये seat और इसका देखते हैं अलग एक्टर देखते हैं तो लेकिन फिर भी इसके बावजूद cut off आई रही है तो इसका main reason ये है जो main cut off depend करती है वो paper के difficulty level पर cut off depend करती है उस paper को कितने student अच्छी तरह से attempt कर पाते हैं difficult हो तो काफी जादा student को opportunity बिलेगी काफी जादा student attempt कर पाएंगे तो उसमें अच्छे student के काफी अच्छे marks भी आएंगे उसमें तो सबसे बड़ा reason एक ये है कि 23 का paper easy नहीं होने के बावजूद भी ये cut off जादा क्यों गई तो इसका reason ये है कि कोरोना से online classे start हो गई थी और उन online classes का जो result आना है ये अभी से start हो गया है 23 से क्यों हुआ है इसके बारे में भी हम बात कर लेते हैं अब जब कोरोना में ये online classे start हो गई तो ये जो online classे हैं ये low cost पर मिलने लग गई थी आपको पता है जब low cost पर मिल रही हैं तो काफी online course से काफी opportunity मिली है इस बात को आपको आप चाहे agree हो या ना हो लेकिन ये तो जरूर मानना पड़ेगा कि online classे जब से आई हैं तब से नीट में बच्चे ज्यादा बैठने लगे हैं हर कोई बच्चा जो पहले afford नहीं कर पाता था वो बच्चा भी online classes से पढ़ करके selection लिया है 23 में ये मेरे पास में इसके example भी है मान लो अगर कोरोना से पहले की हम बात देखें online classes के पहले की बात देखें तो जब offline coaching ही हुआ करती थी हर एक student को offline coaching में जाकर के coaching लेनी होती थी और वो offline coaching का जो expense है वो बहुत ही ज्यादा होता था यानि कि online classes की तरह offline classes घर में बैठके तो कोई student पढ़ नहीं सकता उसको coaching जाना होगा तो coaching की फीश अलग से होगी माल लो किसी coaching की फीश एक लाग रुपए है उसको वहां रहना भी है और वहां रहके study करनी है और कोई expense भी होता है उसका books वगरा का है उसका खाने खर्चा का है तो एक लाग अगर ये माने तो किसी भ opportunity नहीं ले पाते थे ये लेकिन अभी कोरोना के बाद क्या हुआ है कि online courses इतने सस्ते हो गए हैं कि हर एक student पढ़ सकता है यानि कि जिस student ने 12th class पास कर ली वायो से वो घर बैठ के आराम से 2000 रुपे का course मिल जाता है आज कल इतनी सस्ते course होगे 2000 रुपे में आपको पूरा neat का से ले बस मिल जाता है इन 2000 रुपे में आप पूरे साल में घर बैठ के पढ़ाई का सकते हैं घर का माहूल मिलेगा घर का खाना मिलेगा सब कुछ आपको घर का मिलेगा तो ये जब 2000 रुपे में आपका काम हो रहा है 5000 का mobile ले लो books वगरा मिला के आपका 10,000 में पढ़ जाता है इसलिए इंडिया में इतने सारी प्रतिभाएं हैं जो पहले उबर के नहीं आ रही थी अभी वो उबरने लगी है ये नीट 23 का एक्जामपल है काफी सारे स्टुडेंट ने नीट 23 उनी स्टुडेंट ने क्लियर किया है जो ओनलाइन पढ़ के किया है तो ओनलाइन से पहले ये प्रतिभा नहीं जलकती थी लोगों के पास इतने पैसे नहीं हुआ करते थे जिनके पैरेंट्स गरीब हैं नहीं पढ़ा पाते थे लेकिन आज के टाइम में हर कोई गरीब से गरीब मजदूर भी अपने बच्चे को ओनलाइन कूर्स करवा सकता है नीट की तयार आई है अब सबसे बड़ा आपका एक कन्फिजन और दूर कर देता हूं सबसे पहले कि यह आता है कि यह तो नीट 23 में भी ओनलाइन क्लास थी नीट 22 में भी ओनलाइन क्लास थी तो 23 में ही ऐसा क्यों फरक पड़ा यह क्यों फरक पड़ा ऐसा तो इसका रिजन यह है कि यह लाद निकल तीन साथ बार निकल के चाहर साल बार निकलके आता है जिस बच्चा जो बच्चा तयारी करा है 21 से online की वह ऐसा तोakte है नहीं कि 21 में ही नीट कलियर कर लएगा 22 में भी उसने प्रियास किया है 23 में भी वो प्रियास करेगा क्योंकि मात्रे खर्चा तो इतना 10-15 जार काता है घर बैट के तैयारी करेगा वो 12th क्लास उसने पास कर लिए और कोई है नहीं तो आगे उप्सन यही है उसके पास में तो वो पर्तिवाइ अब निकल के आएंगी न वो जो 21 से बच्चे तैयारी कर रहे हैं जो 21 से तैयारी कर रहे हैं वो बच्चों का अब फायदा होगा धीरे धीरे ड्रोप करेंगे 2 साल ड्रोप लगेगा किसी बच्चे को 3 साल ड्रोप लगेगा तो ये 23 में ही नहीं 24 में भी इसका असर पड़ेगा और इसका असर 24 में गहरा असर पड़ेगा अब एक रीजन और क्यूंकि जब इतने सारे courses online होगे सस्ते courses होगे तो इसमें जो student हैं वो काफी बड़े हैं जैसे 21 लाग 20 से 21 लाग तक student बढ़ चुके हैं पहले 15 लाग तक दे 24 के लिए भी student काफी बढ़ेंगे मैं आपको डरा नहीं रहा ये मैं हकीकत बता रहा हूं और ये हकीकत जब सामने आती है तब पता चल जाता है क्योंकि पहले थोड़ा सा ऐसा डर लगता है कि ऐसा नहीं है ऐसा होने से ऐसा हो जाएगा लेकिन ये आगे आने वाला है कि 24 मे भी कटोफ काफी ज़्यादा हाई जाएगी यूँ जाएगी इसका बता दिया है इसी वज़े से कटोफ हाई जाएगी क्योंकि 21 की जो ओन्लाइन तयारी कर रहे हैं student 21 से कर रहे हैं 23 से कर रहे हैं वो student को भी मौका मिलेगा और नया students भी आएंगे नए student इसली आएंगे कि की कटोफ ज्यादा जाने का सीटे बढ़ी हैं लेकिन सीटे उस से रेशियो में नहीं बढ़ी हैं जितने इस्टुडेंट बढ़ने का रीजन मैंने आपको बता दिया लेकिन सीटे उस रेशियो में नहीं बढ़ी हैं जिस रेशियो में स्टुडेंट बढ़े हैं तो इंडिय में भी ऐसा ही होगा 24 में ऐसा होगा कि जो ये 23 की कटोफ है इस कटोफ से डाउन कटोफ तो जाने की पोसिबिलिटी नहीं है चाहे कितना ही hard paper आजाए अगर hard question paper आएगा तो बच्चे ज्यादा बढ़ेंगे बच्चे ज्यादा बढ़ेंगे इसलिए बढ़ेंगे कि online courses होगे सस्ते courses होगे तो इन में इतनी सारे बच्चों में जब 100 बच्चे exam देंगे उसके अंदर काफी सारे बच्चे अच्छे marks लाएंगे पहले पचास ही देते थे अभी सो देंगे तो फरक तो पड़ेगा ना उसमें तो ये cutoff से down तो जाने की possibility नहीं है हलांकि जो cutoff है वो पेपर के difficulty level पर थोड़ा सा depend तो करेगी लेकिन इससे down cutoff जाने की possibility नहीं है आप आगे आगे इससे अप ही cutoff मानते जाओ वो time चला गया जिसमें cutoff down हुआ करती थी जैसे चसो जैसे 2020 में 610 आई थी 212 में 595 आगई उससे पहले 582 cutoff हुआ करती थी उससे पहले 535 cutoff हुआ करती थी 565 हुआ करती थी 482 पर selection हो अब वो समय चला गया है अभी समय आ गया है आपको महनत करने का आप एक के अपना अच्छा target set करो आप कम से कम साड़े 600 marks का target set करोगे तब आप selection range में आप आओगे तो यह आप मानके चलो कि need 24 की cutoff need 23 से कम नहीं रहेगी इससे ज्यादा ही रहेगी student काफी ज्यादा आएंगे इस बात और आपको महनत काफी ज्यादा करनी है एक target लेके चलना है शाड़े 600 से उपर का और अभी आपके पास में पांच मेने का समय है इनमें आप अच्छी तरह मैनत करके अच्छा score कर सकते हैं मैं इस वर्षे आपके लिए यही दुआ करता हूँ आप अच्छी मैनत करें अच्छा score करें ताकि आपके अच्छी rank आज के अच्छा score आज के और आप अपने dream college में जा सके इसी के साथ मैं हरसाई चोपड़ा आपसे ही लेता हूँ विदा मैं समस्ता हूँ कि वीडियो आपके लिए काफी helpful रहेगा helpful है तो आप इसको share करें ताकि बाकी सारे students को फाइदा हो सके पाकी सारे जो हैं अभी सोच रहे हैं सीटे काफी ज्यादा बढ़ेंगी इससे फरक पढ़ेगा तो यह जो मैंने आपको रीजन बताती है सीट भी बढ़ेंगी तो student भी बढ़ेंगे तो मैं आसा कता हूँ कि आप अच्छी तैयारी करेंगे मिलेंगे नए वीडियो में नई अपडेट के साथ में तब तक के लिए जय हैं